नमस्ते दोस्तों, कैसे हो आप सब। आज मैं आपके लिए फिर से लेके आई हूँ कुछ नए नए ideas और ये सारे ideas आपके रोज के कामों में बहुत हेल्प करेंगे। वीडियो जरूर एंड तक देखिए, पसंद आए तो दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूले। तो चलिए देखते हैं यहाँ पे हमारा पहला टिप कौन सा है। जब भी हमें कहीं बाहर जाना होता है, अचानक से जब हम ब्लाउज पहनने को निकालते हैं तो हमें समझ में आता है कि ये थोड़ा सा फिट हो रहा है या फिर टाइट हो रहा है। अब इस टाइम पे हम इसको बाहर भी नहीं देख सकते ठीक करने के लिए, देंगे तो बहुत सारा टाइम चला जाएगा। तो इसके लिए हमें घर पे ही कुछ जुगाड़ करना पड़ेगा और ऐसा एक जुगाड़ मैं आपके साथ शेयर करूंगी जिसके बाद आपको कहीं भी जाने की ज़रूरत नहीं, चुटकियों में आपका ये काम आसान हो जाएगा। तो यहाँ पे देखिए, आपका अगर ब्लाउज ऊपर से लूज हो रहा है या फिर नीचे से, दोनों तरफ से ये वाला आप ट्रिक यूज कर सकते हो। तो यहाँ पे मैंने ली है सेफ्टी पिन और सेफ्टी पिन को हमें इस तरीके से यहाँ पे लगा देना है। यहाँ पे आपका ब्लाउज कितना लूज हो रहा है उसके हिसाब से आपको सेफ्टी पिन को डिस्टेंस में रखना है। तो देखिए यहाँ से भी मेरा थोड़ा सा ये ब्लाउज लूज लग रहा है तो मैं यहाँ पे भी एक सेफ्टी पिन लगा रही हूँ। अब देखिए हमें क्या करना है, जो भी हुक है ना वो लगाने सेफ्टी पिन के अंदर। हो गया ना ये टाइट। ज़रूर ट्राई कीजिए और मुझे कमेंट बॉक्स में बताना ना भूले कि आपको ये ट्रिक कैसे लगी। देखिए कितने मजबूती से बैठा है और दिखाई भी नहीं दे रहा। ज़रूर ट्राई करें, जल्दबाजी में आपको ये बहुत काम आएगा। और देखिए इस तरीके से आप इसे निकाल भी सकते हो और दोबारा पहन भी सकते हो। है ना कमाल का जुगाड़। तो चलिए देखते हैं हमारा दूसरा टिप। तो यहाँ पे मैंने ली है कुछ आलू। बाजार में जब नए नए आलू आ जाते हैं ना तो इस तरीके से उसकी जो स्किन होती है बहुत ज़्यादा पतली होती है और इसे हटाने के लिए हम अगर चाकू या फिर पिलर का यूज़ करते हैं तो हमारा बहुत सारा आलू वेस्ट हो जाता है, जिससे कि हमारा ये काम बहुत आसानी से होगा। तो यहाँ पे हमें चाहिए स्क्रबर। मेरे पास नया स्क्रबर पड़ा था एक्स्ट्रा का, तो उसे ही मैं यूज़ करूंगी। आपके पास भी ज़रूर होगा या फिर बर्तन मांजने वाला भी यूज़ कर सकते हो। वैसे भी आलू को हम बाद में धो के ही लेने वाले हैं। तो यहाँ पे देखिए इसकी जो स्किन है ना कितने अच्छे से निकलते जाती है, बिल्कुल भी आलू वेस्ट नहीं होता है और ये हमारा घंटों का काम मिनटों में हो जाता है। देखिए कितने अच्छे से हम आलू को साफ कर सकते हैं। अब जैसे धूप निकलेगी तो हम इसके चिप्स बनाना भी स्टार्ट कर देंगे, तो उस टाइम बहुत सारे आलू को साफ करना पड़ेगा। तो ये ट्रिक आपको बहुत काम आएगी, ज़रूर ट्राई कीजिए और पसंद आए तो दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूले। और हाँ, चैनल पर नए हो तो ज़रूर सब्सक्राइब करें, ऐसे यूजफुल वीडियोस मैं आपके लिए लाती रहती हूँ। तो देखिए हो गया ना घंटों का काम मिनटों में, ज़रूर ट्राई करें और अपना टाइम और मेहनत बचाए। तो चलिए देखते हैं हमारा अगला टिप कौन सा है। जब भी हम ज़्यादा चूड़ियाँ पहनते हैं तो काम करना बड़ा मुश्किल हो जाता है। तो देखिए इस तरीके से जब हमें काम करते टाइम इन्हें पीछे करना पड़ता है, बार बार ये फिसल के आगे आती है। तो इसके लिए हमें क्या करना है, सेफ्टी पिन लेना है और सेफ्टी पिन को इस तरीके से सारे चूड़ियों के अंदर लगा देना है।
सेफ्टी पिन को लगाने के बाद सारी चूड़ियाँ हम इस तरीके से पीछे करेंगे तो देखिए बहुत अच्छे से ये बैठती है, बिल्कुल आगे नहीं खिसकेगी। तो ज़रूर ट्राई कीजिए और अपने कामों को आसान बनाइए। तो चलिए देखते हैं हमारा अगला टिप कौन सा है। जब भी हम कोई घर में चीज़ लाते हैं उसके साथ आता है इस तरीके का प्लास्टिक का कवर। खास करके जो प्लास्टिक के कवर होते हैं उनका तो यूज़ हम हमेशा करते हैं, पर ये जो झाड़ू का कवर होता है ना इसे हम फेंक देते हैं। तो देखिए इस तरीके की जो भी लंबाई में प्लास्टिक आती है उसे ज़रूर रखना चाहिए, क्योंकि बहुत कम ही इसी साइज़ की प्लास्टिक आती रहती है। ये वाली प्लास्टिक ना मैं इस वाले जूते के स्टैंड के साथ आई थी, तो ये स्टैंड मैंने खरीदा है अमेज़न से। आपको भी खरीदना है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे रही हूँ, वहाँ से आप खरीद सकते हो। तो यहाँ पे देखिए ये जो दोनों कैरी बैग है ना, ये एक है झाड़ू का कवर और एक था पाइप आए थे इसमें तो उसका कवर था ये। तो दोनों का हम यूज़ करेंगे। तो यहाँ पे मैंने लिया है छाता। तो अक्सर हम बारिश में छाते का यूज़ करते हैं और बाद में इसे रख देते हैं। ऐसे ही खुला रखेंगे तो धूल मिट्टी की वजह से ये खराब हो जाएगा। तो इसके लिए जो झाड़ू के साथ कवर आया था, प्लास्टिक आया था, उसका यूज़ मैं कर रही हूँ इसे रखने के लिए। देखिए कितने अच्छे से ये इसमें बैठ भी गया। तो है ना कमाल का आइडिया, और इससे हमारा घर भी ऑर्गेनाइज रहेगा और चीज़ें भी सही सलामत रहेगी। तो चलिए देखते हैं हमारा अगला टिप कौन सा है। जब भी हमें नील पेंट को हटाना होता है, अक्सर हमारे पास नील पेंट रिमूवर नहीं होता है या फिर टाइम पे वो मिलता नहीं है। तो ऐसे टाइम में हमें क्या करना है, एक लेना है दूसरा नील पेंट, या फिर जो भी आपने पहला वाला नील पेंट लगाया है वो भी ले सकते हो। तो यहाँ पे इस तरीके से जो पहला हमारा नील पेंट है उसके ऊपर ही हमें दूसरा नील पेंट लगाना है। आप सोच ही रहे होंगे कि इससे हमारा पहला वाला नील पेंट कैसे निकलेगा, तो ये बहुत बड़ी ट्रिक है। तो यहाँ पे देखिए मैंने जो ऊपर वाला नील पेंट लगाया है ना उसे हमें सूखने नहीं देना है, बिल्कुल गीले में ही इसे हमें पोंछना है। तो आप यहाँ पे देखोगे हमारे दोनों नील पेंट बहुत ही अच्छे से हट जाते हैं, बिल्कुल भी हमें यहाँ पे नील पेंट रिमूवर की ज़रूरत नहीं पड़ती। तो ज़रूर ट्राई कीजिए जल्दबाजी में और टाइम पे आपको ये सारे हैक्स बहुत ज़्यादा यूज़फुल लगेंगे। और आपको ये कैसे लग रहे हैं मुझे कमेंट बॉक्स में भी बताना ना भूले। तो चलिए देखते हैं हमारा अगला टिप कौन सा है। जब भी हम रोटियों को इस तरीके से डिब्बे में रखते हैं तो नीचे वाली सबसे लास्ट वाली रोटी है ना गीली हो जाती है, बिल्कुल भी खाने लायक नहीं बचती है, हमें अक्सर उसे फेंकना ही पड़ता है या फिर गाय को देना पड़ता है। तो रोज़ रोज़ का ये झंझट आपका ख़त्म होने वाला है, क्योंकि यहाँ पे मैं एक आपको बहुत ही बढ़िया आइडिया बताऊंगी। तो इस तरीके से हमें कोई भी बर्तन लेना है, प्लेट रख सकते हो या फिर जिसमें आप रोटी रखना चाहते हो वो भी डिब्बा ले सकते हो। तो मैंने यहाँ पे लिया है इस तरीके का एक बर्तन और इसके अंदर हमें क्या करना है, एक जाली रखनी है।
कोई भी आपके पास जाली हो इस तरीके से वो भी रख सकते हो, या फिर आपके पास जाली नहीं है तो आप एक कटोरी या फिर प्लेट का भी यूज़ करके इसे इस तरीके से रख सकते हो, वो हम बाद में देखेंगे। तो यहाँ पे देखिए, जब भी हम ताज़ी ताज़ी रोटियाँ तवे से उतारते हैं तो हमें डिब्बे में रखने से पहले इस तरीके से जाली में रखनी है। और आप देखोगे नीचे जो गर्म रोटियाँ होती ना उसकी वजह से पूरा वो पानी छूटने लगता है भाप का, तो वो कर देता है हमारे नीचे वाली रोटी को गीला। तो हम अब क्या करेंगे, जो भी जाली की अंदर रोटियां थी वो हम रख देंगे हमारे हॉट पॉट में। तो देखिए नीचे वाली रोटी बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगी। और आप इस तरीके से जब भी बिल्कुल जाली में नहीं रखना चाहते रोटी को तो डिब्बे में ही डायरेक्ट रखना चाहते हो तो इस तरीके से पहले आप रख दीजिए एक हाथ जाली या फिर कटोरी प्लेट, जो भी आपके पास अवेलेबल हो आप नीचे उसे रख दीजिए। उसके बाद हमें क्या करना है, जो भी रोटियां हैं ना उसके अंदर रखते जाना है। इससे क्या होगा, हमारी जो रोटियां हैं ना नीचे की वो गीली नहीं होगी, क्योंकि गरम गरम रोटियां इस तरीके से हम रखते हैं ना, नीचे की रोटी आपको पता ही होगा कि कितनी ज़्यादा ख़राब हो जाती है, खाने लायक नहीं बचती है। तो ज़रूर ट्राई कीजिए और खाने की बर्बादी होने से बचा लीजिए। देखिए हमारा अगला टिप है दूध को लेके। जब भी हम दूध को गर्म करते हैं, गर्म होने के बाद इसके ऊपर हम ढक देते हैं प्लेट को। थोड़ी ही देर में ये प्लेट गर्म हो जाती है, तो इसका भी हमें फ़ायदा उठाना है। तो यहाँ पे देखिए मैंने लिए है धने। आपके पास जो भी जीरे हो जाए या फिर इस तरह से धनिया होता है ना, उसे हम पीस के पाउडर बना लेते हैं सब्जी में डालने के लिए। तो ये बहुत जैसे नमी इसमें हो तो पाउडर नहीं बनता है, तो बिल्कुल सूखा होना चाहिए, धूप में दिखाने का टाइम नहीं है। तो आप इस तरीके से जो जिसका भी पाउडर बनाना है, जीरा हो जाए या धनिया पाउडर, उसे रख दीजिए इस वाली प्लेट के ऊपर, ताकि ये जो प्लेट है ना बहुत गर्म होती है और हमारे इससे जो धनिया हो जीरा हो पूरे क्रिस्पी हो जाते हैं। तो देखिए इस तरीके से आप बहुत सारी बचत कर सकते हैं घर में, छोटी छोटी चीज़ें हैं बहुत काम की, ज़रूर ट्राई कीजिए। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए।